Upasana Singh एक पॉपुलर वेटरन एक्ट्रेस हैं, जिन्होंने कि बड़े पर्दे के अलावा छोटे पर्दे पर भी खूब नाम कमाया। तो चलिए जानते हैं Upasana Singh अब तक किन किन टीवी शोज में नजर आ चुकी हैं। Upasana Singh ने अपने टेलीविज़न करियर की शुरुआत 1997 में की थी। सबसे पहले पौराणिक शो जय हनुमान में मोहिनी का रोल करती नजर आई। इसके बाद इन्होंने दूरदर्शन के शो ओम नमः शिवाय में भी मोहिनी का ही रोल किया। स्टार प्लस के शो सोनपरी में इन्होंने काली परी और क्रुएला का एक अहम किरदार निभाया। डीडी नेशनल के शो फिर भी दिल है हिंदुस्तानी में इन्होंने गंगा की भूमिका निभाई। ये इसके बाद सोनी टीवी के शो ये मेरी लाइफ है में भी दिखाई दी। जी टीवी के शो तमन्ना हाउस में भी इन्होंने काम किया। जी टीवी के शो मायका साथ जिंदगी भर का में इन्होंने लवली बुआ की भूमिका निभाई। स्टार वन के शो दिल मिल गए में ये सिद्ध की मदर का रोल करती दिखाई दी। स्टार प्लस के शो राजा की आएगी बारात में इन्होंने भानुमति का रोल किया। स्टार वन के शो परी हूँ मैं में इन्होंने मामी जी का रोल किया। दूरदर्शन के शो आशिक बीवी का में ये नीता की मदर का रोल करती दिखाई दी। इसके अलावा ये जी टीवी के शो मिसिज कौशिक की पांच बहुएं, दूरदर्शन के शो ये जिंदगी है गुलशन, दूरदर्शन के शो कुल की ज्योति कन्या, दूरदर्शन के ही शो राशि विला और दबंग चैनल के शो मैडम की पाठशाला में भी दिखाई दी। डिस्ने चैनल के शो जिंदगी खट्टी मीठी में इन्होंने दमयंती का रोल किया। कलर्स के शो Bani Ishq Da Kalma में इन्होंने डोली मान का रोल किया था। कॉमेडी नाइट्स विद कपिल में ये पिंकी का रोल करती दिखाई दी। बिग मैजिक के शो नादानियाँ में इन्होंने तारावंती वर्मा का मेन रोल किया, जिसके ये सभी सीजन्स में दिखाई दी। एंड टीवी के शो Santoshi maa में इन्होंने मधु प्रताप सिंह का रोल किया। सब टीवी के शो जीजा जी छत पर है में ये पंचमी का रोल करती दिखाई दी। दूरदर्शन के शो चलो साफ करें में इन्होंने एपिसोडिक रोल किया। द कपिल शर्मा शो में ये ट्विंकल का रोल करती नजर आई। स्टार प्लस के शो कानपुर वाले खुरानाज में इन्होंने प्रमोद की सिस्टर इन लॉ का रोल किया। स्टार भारत के शो गैंग्स ऑफ फिल्मिस्तान में ये कई अलग अलग किरदारों में दिखाई दी। तो ये है Upasana Singh के अब तक के सभी टीवी शोज़ की लिस्ट। तो ही Upasana Singh बड़े पर्दे पर डेढ़ सौ प्लस मूवीज़ में काम कर चुकी हैं। आपको Upasana Singh का कौन सा शो पसंद है, हमें बताइए नीचे कमेंट सेक्शन में। इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।